Hello and welcome back to my channel skin care remedy. दोस्तों, आज की इस वीडियो में आप जानेंगे आप अपने फेस से Malasma को किस तरह से दूर कर सकते हैं और वो भी बिल्कुल आसान तरीके से, जो कि बिल्कुल home remedies है, नेचुरल तरीका है। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर ले और पास वाले इस लाल बटन को भी जरूर प्रेस करें हर रोज इस तरह के नॉलेजफुल और इंटरेस्टिंग वीडियोस देखने के लिए। Malasma एक ऐसी चीज़ है जो कभी-कभी सीजन के साथ-साथ और एज के साथ-साथ आपके फेस पर हो जाता है। तो ये कोई बड़ी बीमारी नहीं है कि आप इसको दूर करना चाहते हैं या फिर आपके अंदर कुछ ऐसी बीमारी हो गई है, आप बीमार हो इसलिए आपको ये प्रॉब्लम हो रही है। इसके कई सारे लक्षण हैं। और ये जो Malasma की प्रॉब्लम है 20 से लेकर 50 वर्षीय लोगों में ज़्यादा देखा जाता है। जो लोग बाहर रहते हैं सूरज की तेज़ धूप के नीचे, उनके स्किन में इस तरह की पिगमेंटेशन, इस तरह के प्रॉब्लम्स होना आम बात है। और जो महिलाएं बर्थ कंट्रोल कॉन्ट्रासेप्टिव पिल्स का यूज़ करती है उनको भी ये प्रॉब्लम हो जाता है। एक स्टडी में ये भी पाया गया है। इसके अलावा बहुत सारे कारण हो सकते हैं, हार्मोनल इम्बैलेंस की वजह से भी हो सकता है। अब इस Malasma को दूर करने के लिए जो हम home remedies यूज़ करने वाले हैं वो बहुत ही सिंपल है। देखिए, हमें लेना है एक नींबू और कुछ पिसे हुए चीनी। पिसी हुई चीनी में नींबू के इस तरह से रगड़ के हमें अपने फेस के ऊपर जिस एरिया में हमको Malasma हुआ है उनमें इस तरह से रब करना है। और रब करने से जो नींबू में साइट्रिक एसिड होती है और चीनी में जो ग्लाइकोलिक एसिड होती है उनसे जाके आपकी जो चेहरे में Dark Spot है वो लाइटन होना शुरू हो जाती है। तो आप इसको हफ्ते में 2 से 3 बार यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा भी आप हल्दी का उपयोग कर सकते हैं। थोड़ा सा चुटकी भर हल्दी लीजिए, उसमें थोड़ा सा हनी ऐड कीजिए और अपने फेस पे लगाइए। और इस प्रोसेस को आप 5 से लेकर 10 मिनट के अंदर रख सकते हैं अपने फेस के ऊपर। उसके बाद आप जाके अपने फेस को धो लीजिए। और इसके अलावा भी कुछ ऐसी बातें होती है जो आपको ध्यान में रखनी है, जैसे कि आपको हमेशा अपने खान पान के ऊपर ध्यान देना है। ज़्यादा मसालेदार, ज़्यादा ऑयली चीज़ें आपको अवॉइड करना है। विटामिन सी युक्त जो फल होते हैं, जो सब्जियां होती है, आपको उसका सेवन ज़्यादा करना है। आपको ज़्यादा से ज़्यादा पानी पीना है। और इन चीज़ों को अगर आप फॉलो करेंगे एक साथ तो जो Malasma का प्रॉब्लम है सॉल्व आउट हो जाएगा। आपको ये वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।